बहत्तर घंटा बीत चुका है, अब तक अपराधियों का पता नहीं लगाया गया है। पूरा परिवार सदमे में है और दहशत में है।
बात आपका सही है। हम लोग तो पिछले चार दिनों से कोई भी परिवार घर से नहीं निकल रहे हैं, जिसका रीज़न ये है कि अभी तक मतलब चार दिन बीत गए हैं और थाने में कंप्लेन देने के बाद में भी अभी तक पता नहीं चल पाया है कि जो जिसने भी मुझे गोली मारने के लिए बोला और उन, उसका उद्भेदन अभी नहीं कर पाए हैं लोग। और हमें समझ में नहीं आ रहा है कि इस आधुनिक युग में जब हर तरीके से पुलिस तंत्र की सुविधा मुहैया है और उसके बाद में भी अभी तक अपराधी का पता नहीं लगाना दुर्भाग्य है, कहा जाएगा। और मुझे अभी तक प्राथमिकी नंबर भी प्राप्त नहीं हुई है। तो हमारे परिवार वाले भय में हैं और स्थिति ये है कि ये इस, ये दूसरी बार पुनरावृत्ति हो चुकी। और आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि मेरी किसी से अदावत नहीं है। मैं जब से सामाजिक जीवन में आया हूँ और समाज के लिए जिया हूँ, समाज के लिए मरा हूँ और जो भ्रष्टाचार के खिलाफ मैं हमेशा आवाज़ उठाते आया हूँ और ख़ास करके मैं नगर निगम के राजनीति में अपना दिलचस्प दिखाता हूँ।
तो क्या लगता है कहीं ना कहीं नगर निगम के राजनीति की वजह से ऐसा तो धमकी नहीं मिल रहा है?
देखिए हम किसी को आरोप प्रत्यारोप अभी नहीं लगा सकते हैं। हमने नंबर पर जांच के लिए दिया था और हम वो हमको लग रहा है कि आज के डेट में जब नंबर दे दिए, कॉल रिकॉर्ड दे दिए, तो हमें लगता है कि अगर गंभीरतापूर्वक अगर प्रशासन इसको लेगी तो बहुत जल्द इसका खुलासा हो सकता है। लेकिन शायद हमें लग रहा है कि मतलब अभी तक नहीं हो पाया, चार दिन बीतने के बाद में भी, और हम लोगों को कुछ पता नहीं चल पा रहा है, ठीक ना। हालांकि हमारे पुलिस अधीक्षक सर तो इसके स्पेशलिस्ट हैं, साइबर क्राइम के स्पेशलिस्ट हैं और उनसे मैं प्रभावित भी रहता हूँ, लेकिन अभी तक मेरे कांड में खुलासा नहीं हो पाया, जिसके वजह से हम सारे परिवार सदमे में हैं। काफ़ी दूर दूर से मेरे रिश्तेदार का फ़ोन आ रहा है, घर परिवार घर से निकल नहीं रहा है, बच्चे भी मेरे आ गए हैं घर पे, उनको भी घर से नहीं निकल रहा है। मैं जिला प्रशासन से और माननीय मुख्यमंत्री जी से, पुलिस महानिदेशक से,
यदि जो जिसने धमकी दिया है उद्भेदन नहीं होता आगे क्या करेंगे?
सबसे बड़ी दुख की बात यह है कि अगर उद्भेदन नहीं होगा तब तो हम लोगों तो एक ही चीज़ होगा ना कि हम लोग को शहर छोड़ के यहाँ से जाना पड़ेगा। परिवार वाले तो मुझे यही कह रहे हैं कि आपको जो सामाजिक जीवन का कार्य को छोड़ दीजिए और हम लोग यहाँ से कहीं दूसरे जगह चले जाएं। लेकिन अभी भी हमें पुलिस अधीक्षक महोदय पर विश्वास है, क्योंकि दो वो पॉजिटिव कुछ कार्य कर रहे हैं, जैसा कि हमें लग रहा है, महसूस हो रहा है, लेकिन अभी तक प्राथमिकी नंबर मुझे प्राप्त नहीं हुआ है, जिसकी वजह से थोड़ा सा मुझे आहत महसूस हो रहा है और अभी तक अपराधी का जो पता नहीं चल पाया और पूर्व में भी मेरी हत्या की साजिश रची गई थी, जिसके आपको भी पता होना चाहिए, पूर्व के तत्कालीन जो पुलिस अधीक्षक महोदय अवकाश सर थे, उन्होंने उसको अविलंब खुलासा किया था, जिसके उपरांत हमारी जान बच सकी थी। मुझे संदेह है कि मेरे या मेरे परिवार के साथ में ये जो अदृश्य तरीका से, अब आप सोच सकते हैं कि दुश्मन कितने ताकतवर हैं कि जिनका मोबाइल का अभी तक ट्रेस प्रशासन नहीं पता कर पाया, तो ये पूरी प्लानिंग के साथ किया जा रहा है। और मुझे संदेह है कि आज न तो कल मेरे साथ कोई घटना घट सकती है। एक लोकतंत्र के चौथे स्तंभ।
आपने पत्र पत्राचार भी किया है कई जगह, पुलिस महानिदेशक जो है।
हाँ, हमने पुलिस महानिदेशक सर को भी किया है, डीआईजी सर को भी किया, आईजी सर को भी किया है, एसपी सर को भी ईमेल किया है और सीएम साहब को भी मैंने ईमेल किया है और ट्वीट भी किया है। लेकिन अभी तक उधर से नीतीश कुमार सर के जो मेल आईडी है उस पर तो देखा दिखाई दिया कि डीजीपी सर को मेल गया है और डीएम साहब को भी मेल गया है, जो मेरे पास रिप्लाई आया है। लेकिन पता नहीं अगर इंटरनल जांच लोग कर रहा होगा पुलिस के स्तर से, लेकिन मुझे अभी तक खुलासा नहीं होने से बेचैनी तो हमारे परिवार वाले की बढ़ ही गई है।
अभी सुरक्षा के मद्देनजर क्या इंतजाम कुछ है कि
अभी कोई इंतजाम सुरक्षा के मद्देनज़र हमारे परिवार के लिए नहीं किया गया है और मैं पूर्णतः मांग करता हूँ कि उस नंबर की जांच की जाए, उस नंबर जिससे भी कराया गया है उसके में जो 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 लोग संलिप्त हैं उनकी संलिप्तता की जांच की जाए, ताकि भविष्य में आज मान लीजिए हमारे पुलिस अधीक्षक सर हैं, वो सब कुछ जानते हैं, थाना प्रभारी महोदय हैं, सब जान रहे हैं, कल कोई नए आएंगे तो फिर नए तरीका से उनको पता होना चाहिए। तब तक मेरे साथ कोई घटना भी घट सकती है, प्राथमिकी भी दर्ज नहीं की गई, तो इसके इस लेकर थोड़ा सा हम लोग हताश हैं।
क्या लगता है जो सिस्टम चल रहा है अभी वर्तमान में?
देखिए, हमको तो एक चीज़ मैं ज़रूर बोलूँगा कि जिस तरीक़ा से अभी जो आए दिन घटना घटित हो रहा है उसमें आम आवाम में सभी लोगों में थोड़ा डर भय है, डर और भय भय व्याप्त बना हुआ है। लेकिन हम फिर भी बोल रहे हैं आपको कि पता नहीं क्या, हम पुलिस अधीक्षक सर मेरे अच्छे हैं, हम इस चीज़ को मानते हैं, लेकिन क्राइम रुक नहीं रहा है। इस चीज़ को थोड़ा सा मतलब क्राइम को रोकना पड़ेगा ताकि लोगों में, में भय का माहौल ख़त्म हो जाए। अब हमारे जैसे मान लीजिए सामाजिक कार्यकर्ता के जब ऐसे हो रहा है तो आप समझ सकते हैं कि और लोगों का क्या हाल होगा।